जय हिंद दोस्तों, आज की video में हम लोग भारत के भूगोल के अंतर्गत दोस्तों भारत की प्राकृतिक वनस्पतियां एवं वन, इसी के बारे में इस video में डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, भारत में बहुत प्रकार की दोस्तों मतलब वन एवं वनस्पतियां पाई जाती हैं, जिनकी अपनी अपनी विशेषताएं हैं, तो उसी को हम लोग इसमें देखेंगे कुछ मेन जो हैं दोस्तों। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। मेन मेन है दोस्तों, जैसे ये है दोस्तों उष्ण कटिबंधीय पतझड़ी वन, उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन, शुष्क मरुस्थलीय कांटेदार वन, पर्वतीय वन, डेल्टाई या ज्वारीय वन। तो ये कुछ मेन टॉपिक हैं दोस्तों, इसी के बारे में हम लोग इस video में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं उनकी क्या विशेषताएं हैं। ठीक है, तो पहला देखेंगे दोस्तों उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। ठीक है, अब इन, इनकी हम लोग विशेषताएं देखेंगे। जैसे देखा जाए दोस्तों, उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पे पाए जाते हैं? जहाँ पर तापमान 24 डिग्री सेल्सियस से अधिक होता है। ठीक है, और जहाँ पे वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है। समझ रहे हैं, उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पे पाए जाते हैं? जहाँ का तापमान 24 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो तथा वर्षा वहाँ पे 200 सेंटीमीटर से अधिक होती हो। ठीक है, वहाँ पे ये वन पाए जाते हैं। और अधिकतर इन वनों की ऊंचाई जो है दोस्तों 50 मीटर होती है या इससे अधिक हो सकती है। ठीक है, ये इस प्रकार के वन दोस्तों, इनकी विशेषताएं ये हैं। और ये वन जो दोस्तों, इनमें कौन कौन से पेड़ आते हैं, जैसे जैसे रबर हो गया दोस्तों, महोगनी हो गया, एबोनी, नारियल, बांस, सिनकोवा, आयरनवुड, ये सब दोस्तों जो पेड़ हैं इसी वन के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन के अंतर्गत ये सब बनाते हैं, जिनकी ऊंचाई लगभग दोस्तों 50 मीटर से अधिक भी हो सकती है। और ये वन ज़्यादातर कहाँ पे पाए जाते हैं दोस्तों, इनका विस्तार जो है महाराष्ट्र है, कर्नाटक है, केरल है, अंडमान व निकोबार, लक्षद्वीप, पश्चिम बंगाल। ठीक है, उसके बाद दोस्तों ये जैसे इनके नाम से पता है कि इनका नाम है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। सदाबहार मतलब सदाबहार मतलब दोस्तों कि हमेशा, ठीक है, यानी ये हमेशा हरे भरे रहते हैं। ठीक है, सबसे मेन विशेषता है दोस्तों इसकी यही है कि इनके नाम से आप जान सकते हैं कि दिया सदाबहार वन, तो सदाबहार मतलब कि हमेशा ये वैसे को वैसे रहते हैं, यानी हमेशा हरे भरे रहते हैं। ठीक है, और यही इसके कुछ मेन दोस्तों विशेषताएं थी। सबका हम लोग बारी बारी से थोड़ा थोड़ा विशेषताएं देखेंगे दोस्तों जो मेन मेन है। उसके बाद लास्ट में एक बार हम लोगों को इसके इसको मैप में देख लेंगे कि इनका मतलब विस्तार क्षेत्र कहाँ कहाँ है। ठीक है, तो चलिए अगला देखते हैं। अगला जो है दोस्तों उष्णकटिबंधीय पतझड़ी वन। पतझड़ी के नाम से पता है दोस्तों, पतझड़ी मतलब जो पत्ते गिरा देते हैं, ठीक है, गर्मियों में। तो दोस्तों इनकी विशेषताएं देखिए, ये बहुत भारत में बहुत अधिक भूभागों पर पाए जाते हैं, यानी इनकी संख्या जो है दोस्तों वनों की भारत में अधिक है।
और ये दोस्तों सौ से दो सेंटीमी दो सौ सेंटीमीटर के बीच जहाँ पे वर्षा होती है वहाँ पे ये पाए जाते हैं वन। और इन वृक्षों में दोस्तों जैसे साल का वृक्ष आ गया, सागौन, शीशम, चंदन, आम, साखू। साखू मतलब जिसको गांव में दोस्तों लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं सेखुआ। साखू, हरड़, बहेड़ा, आंवला, आंवला तो आप जानते होंगे, महुआ, हल्दू, ये सब पेड़ जो दोस्तों इसी वन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। पतझड़ी वन यानी ये गर्मी में अपना पत्ते गिरा देते हैं। और इनका विस्तार दोस्तों मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, झारखंड, हिमालय के गिरिपद मतलब दोस्तों हिमालय के निचली यानी आधार पे हैं, ठीक है। और ये तो जैसे हमने बताया दोस्तों कि ये गर्मियों में पत्तियां गिरा देते हैं, इसी का इसीलिए इसका नाम पड़ा है पतझड़ी वन। चलिए अगला देखते हैं। अगला है दोस्तों शुष्क मरुस्थलीय कांटेदार वन। शुष्क मरुस्थलीय मतलब दोस्तों जहाँ पे मरुस्थल पाए जाते हैं, जहाँ पे वर्षा कम होती है। तो ऐसे भारत का कौन सा जगह है जहाँ पे वर्षा कम होती है? राजस्थान है, वहाँ पे मरुस्थल भी पाए जाते हैं। तो मरुस्थल में दोस्तों अधिकतर पौधे जो होते हैं वो कांटेदार ही पौधे होते हैं, क्योंकि वहाँ पे पानी की कमी बहुत होती है दोस्तों। तो जैसे नागफनी हो गया, बबूल हो गया, ये सब पेड़ दोस्तों अधिकतर रेगिस्तान में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये वन देखिए जहाँ वहाँ जहाँ पे वर्षा पचास सेंटीमीटर से सेंटीमीटर से कम होती है वहाँ पे ये पाए जाते हैं। और ये तो हमने पहले बता दिया कि वृक्षों में मतलब कंटीली झाड़ियों के रूप में होते हैं ये वृक्ष। तो उसके बाद में है इन वृक्षों में कौन से वृक्ष आते हैं, जैसे बबूल, खजूर। खजूर में भी दोस्तों कांटे होते हैं, नागफनी, खेजड़ा, रीठा, केर, बेर, रिहड़ा, करील के वृक्ष, ये सब ये सब वृक्ष जो हैं दोस्तों कांटेदार वन में आते हैं, ठीक है। और इनका विस्तार ज़्यादातर दोस्तों राजस्थान और गुजरात, गुजरात में भी दोस्तों कुछ एरिया है जो मरुस्थलीय है, और दक्षिणी पश्चिमी उत्तर प्रदेश, ठीक है। अगला है दोस्तों पर्वतीय वन। पर्वतीय वन जैसे दोस्तों नाम से पता है कि जो पर्वतों पे वन पाए जाते हैं, पर्वतों पे जो पेड़ पौधे पाए जाते हैं दोस्तों वो थोड़ा अलग टाइप के होते हैं, ठीक है। उनका जैसे आप आकार देखेंगे पौधे जो पाए जाते हैं वो थोड़ा शंकु के आकार के होते हैं दोस्तों, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे हमेशा जैसे बर्फ़ गिरता है दोस्तों, तो अगर पेड़ पौधे इस तरह से ना हो तो उसी पे जम जाएगा, इसलिए वो ऐसा होता है शंकु जैसा कि उस पर बर्फ़ गिरता है तो फिर नीचे से चला आता है। तो इनकी विशेषता है दोस्तों, जैसे इनका विस्तार की बात किया जाए तो ये असम से लेकर कस, कश्मीर तक है, यानी वही ये जो हिमालय पहाड़ी एरिया है वहीं वहीं में इसका विस्तार है। और दोस्तों इनको ऊंचाई के आधार पर कई भागों में बांट सकते हैं। जैसे हिमालय की ऊंचाई दोस्तों हर जगह एक जैसी नहीं है, पहले निचली सतह जो है थोड़ी पहली वाली जो लेयर है दोस्तों वो थोड़ी नीची है, उसके बाद अगली जाएंगे आप अगली श्रेणी थोड़ी ऊंची है, ऐसे ऐसे करके है। तो उसी के आधार पर इसको बांट दिया गया है कि कौन कौन किस तरह के वन पाए जाते हैं। जैसे कि ऊंचाई के आधार पर देखिए थी पंद्रह सौ मीटर से ऊंचाई तक जो है दोस्तों, पंद्रह सौ मीटर की ऊंचाई तक जो वन है उसको कहा जाता है सदाबहार एवं पतझड़ वाले वन, ठीक है।
और 1500 से 2500 मीटर की ऊंचाई वाले जो वन हैं उनको नाम दे दिया गया है शीतोष्ण कटिबंधीय चौड़ी पत्ती वाले वन, ठीक है। इसमें जैसे ओक, देवदार और वर्च और मैपिल, ये सब दोस्तों पौधे आते हैं। और उसके बाद में 2500 से 4500 मीटर की ऊंचाई वाले जो वन है उसको कहा जाता है कोणधारी वन, ठीक है। इनमें जैसे फर, स्प्रूस, चीड़, सनोवर तथा ब्लू पाइन, ये सब पौधे दोस्तों कोणधारी वन में आते हैं, जिनकी ऊंचाई 2500 से 4500 मीटर की ऊंचाई पे ये वन पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में है 4500 से 4800 मीटर की ऊंचाई वाले वन, जिनको नाम दिया गया है टुंड्रा। टुंड्रा तुल्य वनस्पति उगती है, ठीक है दोस्तों। टुंड्रा का नाम तो आप सुने होंगे कि जहाँ पे ज़्यादा बर्फ़ जमी होती तो ये ऊंचाई है, तो इसीलिए इसका नाम दे दिया गया टुंड्रा। इन भागों में घास, काई तथा लीचेन उगती हैं, यानी इतनी ऊंचाई पे दोस्तों पेड़ पौधे नहीं, केवल घास और काई उगते हैं, ठीक है। अब देखा जाए डेल्टाई एवं ज्वारीय वन, डेल्टाई मतलब दोस्तों जो डेल्टा, जैसे नदियों का जो डेल्टा बनाते हैं दोस्तों, तो वहाँ पे जो वन होते हैं उसको डेल्टाई वन दिया गया है। और ज्वारीय वन मतलब वही दोस्तों जैसे समुद्री किनारा है दोस्तों, वहाँ पे जो वन है, तो भारत का जो तटीय क्षेत्र है वहाँ पे जो वन पाए जाते हैं उसको यही नाम दिया गया है। तो इनमें देखिए दिया है इस प्रकार के वन नदियों के डेल्टाओं में पाए जाते हैं। डेल्टाई भूमि समतल तथा नीची होने के कारण इसमें समुद्र का खारा पानी प्रवेश कर, कर जाता है, इसलिए इसे ज्वारीय वन भी कहा जाता है, ठीक है। यानी डेल्टाई वन जैसे हमने बताया दोस्तों कि जो वन द्वारा, वो नदियों द्वारा जो दोस्तों डेल्टा बनाया जाता है वहाँ पे जो वन पाए जाते हैं उसको डेल्टाई वन कहा गया है। लेकिन जब वहाँ पे बाढ़ आ जाती है, ठीक है, और खारा पानी जब वहाँ पे प्रवेश कर जाता है तो इसलिए इसको ज्वारीय वन भी कहने लगा कहने लगा गया दोस्तों, ठीक है। उसके बाद में जैसे इन वृक्षों में देखा जाए तो मैंग्रोवा, ये दोस्तों बहुत फेमस है डेल्टाई वन में। गोरने, ताड़, कैसुरिना, नारियल, फोनिक्स, नीपा तथा सुंदरी वृक्ष मतलब इसमें आते हैं, ठीक है। और इनका विस्तार दोस्तों जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, कृष्णा तथा कावेरी नदियों के डेल्टाओं में पाए जाते हैं। और गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा में सुंदरी नामक वृक्ष पाया जाता है, अतः इसे सुंदरबन का डेल्टा भी कहा जाता है, ठीक है। यानी गंगा ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है दोस्तों, वहाँ पे सुंदरी ना, नामक वृक्ष बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए इसे सुंदरबन का डेल्टा भी कहने लगे हैं दोस्तों, ठीक है।
अब इसको हम दोस्तों मैप में देख लेते हैं इनका, ठीक है। बाकी जो मेन था दोस्तों उसको हम लोग डिस्कस कर लिए हैं कि इनकी क्या-क्या विशेषताएं थी। अब इसको हम लोग मैप में देखेंगे थोड़ा, उसके बाद में वीडियो को ख़त्म करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो है पहाड़ी एरिया है, इसको हमने बताया था कि पर्वतीय वन कहते हैं। ये देखिए ऐसे इनका विस्तार है दोस्तों, यानी असम से लेके कश्मीर तक, ठीक है, पहाड़ी एरिया। और ये देखिए ये वाला जो दोस्तों थोड़ा राजस्थान में है और यहाँ पे है दोस्तों, तो इसको मरुस्थलीय वन तो हमने बताया भी था, ठीक है। इनका विस्तार ऐसे है, राजस्थान और गुजरात है ही दोस्तों, थोड़ा इधर भी है, महाराष्ट्र और कर्नाटक लेके थोड़ा कवर करता है। उसके बाद ये देखिए बीच बीच वाले दोस्तों, ये पतझड़ी वन में आते हैं, ठीक है। पतझड़ी वन वाले दोस्तों ये बीच का एरिया है। उसके बाद ये जो साइड में किनारे किनारे आया है दोस्तों, ये सदाबहार वन है, ठीक है। और ये है जो दोस्तों, ये है ज्वारीय वन, ठीक है, या डेल्टाई वन, ठीक है। तो इनका विस्तार क्षेत्र दोस्तों कुछ इस तरह से है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा तथा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों, ताकि हम ऐसे नए नए वीडियो आपके लिए बनाते रहें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।